गडिया ना ही सिर्फ हमें समय बताती हैं, बलकि हमारे अच्छे बुरे समय में भी यूगदान देती हैं जी हाँ, घर या ओफिस में दीवार पर टंगी घरी आपके वक्त के बारे में बहुत कुछ कहती है इन्हें अगर सही दिशा में लगाया जाए तो यह अच्छा समय लेकर आती हैं वहीं घलत दिशा में लगी घरी आपके लिए बुरा वक्त पला सकती है जाने क्या कहता है वास्तु घरीयों के बारे में कहते हैं घरी कभी किसी को तोहफे में नहीं देनी चाहिए इसे तोफे में देकर आप उसे अपना अच्छा और बुरा समय दोनों दे रहे हैं जब हम ये गिफ्ट में देते हैं तो वेह समय बंद जाता है और वही सामने वाले के पास पहुचता है दक्षन मुख सभी काम करने अशुब माना गया है घड़ी को भी कभी दक्षनी दिवार पर नहीं लगाना चाहिए क्यूंकि दक्षन यम की दिशा कही जाती है फिंग अशुई में कहा गया है कि इस दिशा में घड़ी लगाने से रहा में अर्चने आती है इससे नौकरी पर भी बुरा असर पड़ता है दक्षन दिशा से नकारात्मक्ता आती है इसलिए इस दिशा को छोड़ कर बाकी किसी भी दिशा में घड़ी लगा लें इसके अलावा घर के किसी दर्वाजे पर भी घड़ी नहीं लगानी चाहिए घर के मुख्यप द्वार के उपर वाली दीवार पर भी घड़ी ना लगाएं इससे परिवार में कलेश बढ़ता है अगर दीवार पर टंगी घड़ी काफी समय से बंद पड़ी है तो उसे या तो ठीक करवाले या अत्वा उतार दें बंद घड़ियां जिन्दगी में तरक्की प्रभावित करती है घड़ी का बंद होना मतलब आपके समय का रुख जाना